अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, मैं हूं Naveed और आप देख रहे हो YouTube channel creator Naveed. Friend, आज की इस वीडियो में आपको सिखाऊंगा आप किस तरीके से YouTube चैनल के ऊपर वीडियो को अपलोड कर सकते हो। देखिए फ्रेंड, अगर आप सही तरीके से वीडियो अपलोड नहीं करते तो उसके ऊपर व्यूज़ नहीं आएंगे। आपने एक टाइम के ऊपर अपनी वीडियो को अपलोड करना है। बाकी होता है टाइटल कैसे लिखना है, description कैसे लिखनी है, टैग कैसे लिखने हैं, वो आज की इस वीडियो में आपको सिखाऊंगा। तो फ्रेंड चलते हैं mobile की स्क्रीन के ऊपर। लेकिन एक चीज़ मैं आपको बताता चलूँ कि जब भी अपनी वीडियो को आपने अपलोड करना है, उसका टाइटल, उसका description जैसी आपने लिखनी होती है वैसी पहले लिखनी है। लोग क्या करते हैं, सिर्फ टाइटल दे देते हैं, वीडियो अपलोड हो गई, उसके बाद उसकी बैठ के टाइटल उसको कट करके दोबारा लिख रहे होते हैं, description कट करके दोबारा लिख रहे होते हैं, टैग्स तो वैसे बाद में लगाने होते हैं, लेकिन ये सारी चीज़ें आपने पहले करनी होती हैं। टाइटल और description जो भी लिखनी है, जैसे भी लिखनी है, पहले लिखनी है, बाद में नहीं लिखनी। तो देखें फ्रेंड, YouTube के ऊपर वीडियो को अपलोड करने के दो तरीके होते हैं। सबसे पहला तरीका तो ये है कि आप YouTube के एप्लीकेशन से इसको अपलोड करें और दूसरा होता है क्रोम ब्राउजर के जरिए। तो फ्रेंड, आज की इस वीडियो में हम सीखेंगे YouTube एप्लीकेशन के थ्रू आप अपनी वीडियो को किस तरीके से अपलोड कर सकते हो। तो मेरे पास एक वीडियो पड़ी हुई है, हम उसको अपलोड करते हैं। तो चलते हैं mobile की स्क्रीन के ऊपर। लेकिन Creator Naveed को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लें ताकि हम बार बार मिलते रहें और एक दूसरे को ग्रो करने में एक दूसरे का साथ दे सकें। तो चलते हैं mobile की स्क्रीन के ऊपर।
जी तो फ्रेंड पहुंच चुके हैं mobile की स्क्रीन पर और यहाँ पर मैं ओपन करता हूँ अपनी YouTube ऐप को। जैसे फ्रेंड आपने YouTube ऐप को ओपन करना है तो आपने क्लिक करना है प्लस के ऊपर। प्लस के ऊपर क्लिक करने के बाद आपने क्लिक करना है uploadvideo के ऊपर। यहाँ पे आने के बाद अब आपने वो वाली वीडियो सेलेक्ट करनी है जिसको आप अपलोड करना चाहते हैं। तो मैं इस वीडियो को अपलोड करना चाहता हूँ, इसके ऊपर मैंने क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद फ्रेंड ये वाला पेज आपके सामने आएगा। तो यहाँ पर आपने क्लिक करना है इस ऑप्शन के ऊपर। क्लिक करने के बाद आपने यहाँ पर अपना thumbnail सेलेक्ट कर लेना है। अगर आपको ये नहीं पता thumbnail kaise बनाया जाता है तो मेरे चैनल के ऊपर वीडियो मौजूद है, उसको आप देखकर thumbnail बना सकते हो। तो चलें जी, मैं thumbnail ढूंढ के लगाता हूँ। ये वाला जिसका thumbnail है, इसको मैंने करना है डन। यहाँ से डन करने के बाद अब यहाँ पर आपने लिखना है टाइटल। तो टाइटल मैंने आपको पहले बताया, टाइटल, टैग्स, description, thumbnail, ये सब चीज़ें आपने बना के रखनी होती हैं, यहाँ पर सिर्फ आपने लगानी होती हैं। तो टाइटल मैंने लिखा हुआ है, मैं उसको यहाँ पर करता हूँ जी पेस्ट। पेस्ट करने के बाद फ्रेंड वो मुझे कह रहा है कि आपका जो टाइटल है वो सौ अल्फाज का होना चाहिए। तो मेरे यहाँ नाइन्टी नाइन कोई मसला नहीं है, लेकिन कोशिश करें कि टाइटल जितना शॉर्ट हो उतना ही बेहतर है। तो मेरा जी क्योंकि ये वीडियो थोड़ी सी ऐसी थी जिसके अंदर कंपटीशन ज़्यादा है, तो इसी वजह से यहाँ पर जो है मैंने इसके इतने अल्फाज लिखे हैं। तो नीचे आपको नज़र आता है जी description का ऑप्शन, इसको आपने ओपन करना है। अब यहाँ पर आपने लिखनी होती है description. मैंने इस वीडियो की description ऑलरेडी लिखी हुई है, सिर्फ मैंने यहाँ पर पेस्ट करनी है। तो चले मैं पेस्ट करता हूँ, पेस्ट। तो फ्रेंड यहाँ पर आप देख सकते हैं मैंने इसकी description जो है वो लिख ली है।
लिखने के बाद आपने वापस आना है। Description के अंदर आप हैश टैग भी दे सकते हैं, जो कुछ आप देना चाहें वो आपने दे देना है। तो यहाँ पर आप जितनी description लिखना चाहें वो आपने लिख लेनी है। अब मैंने इसका थंबनेल लगा दिया है, टाइटल लिख दिया है, description लिख दिया है। विजिबिलिटी जो है ये चीज़, इसको आपने हमेशा अनलिस्टेड रखना है। पहले आपकी वीडियो upload हो जाए, एच डी क्वालिटी के अंदर कन्वर्ट हो जाए, टैग, टाइटल, description, जब आपको मुतमईन हो कि मेरी वीडियो मुकम्मल तौर पर रेडी है, उसके बाद आपने अपनी वीडियो को पब्लिक करना है। तो फिल वक्त मैं इसको अनलिस्टेड रख रहा हूँ। नीचे जी अगर आप देखें तो यहाँ पर आपको ऑप्शन नज़र आता है जी ऑडियंस का। अब ऑडियंस ये आपसे पूछ रहा है कि आपकी वीडियो बच्चों से रिलेटेड है या बच्चों से रिलेटेड नहीं है। तो मेरी ये जो वीडियो है ये बच्चों से रिलेटेड नहीं है। अगर आपकी बच्चों से रिलेटेड है तो आपने ऊपर वाले ऑप्शन के ऊपर क्लिक करना है। तो मेरी बच्चों से रिलेटेड नहीं है तो मैं बैक चलता हूँ जी, ये पहले से सिलेक्ट है। इसके बाद अगर आप लोकेशन देना चाहें तो दे सकते हैं। मैं यहाँ पर लिखता हूँ जी पाकिस्तान। अब ऐसा भी नहीं है कि ये वीडियो सिर्फ पाकिस्तान के अंदर जाएगी, दुनिया भर में देखी जाएगी। जो इसको सर्च करेगा उसके सामने से ये गुजरेगी। लेकिन भाई मेरा मेन टारगेट जो है वो पाकिस्तान है। इसके अलावा अगर आपकी प्लेलिस्ट बनी हुई है तो उसके अंदर भी आप इसको रख सकते हैं। मेरी ऑनलाइन अर्निंग है तो मैं इसके अंदर इसको रख रहा हूँ क्योंकि ये वीडियो ऑनलाइन अर्निंग से रिलेटेड है। तो नीचे जी आपको बटन मिलता है upload का, इसके ऊपर आपने क्लिक करना है। बाकी जितने भी ऑप्शन है वो मैं आपको बाद में बताता हूँ जब ये वीडियो upload हो जाएगी। तो मैं इसको करता हूँ यहाँ पर upload. जी तो फ्रेंड्स आप देख सकते हैं ये मेरी वीडियो जो है वो uploading पे लग चुकी है। मैं आपको दिखा देता हूँ यहाँ पे, ये देखें जी, ये मेरी वीडियो जो है वो upload हो रही है। जैसे upload होती है मैं वापसी बार आपको बताता हूँ आगे आपने क्या करना है। जी तो फ्रेंड्स अब काफ़ी वक्त गुजरने के बाद ये मेरी वीडियो upload हो चुकी है। अब बाकी का काम हम YouTube की एप्लीकेशन से भी कर सकते हैं, वाई टी स्टूडियो नाम के एप्लीकेशन से भी कर सकते हैं, लेकिन हम इसको बाकी की सेटिंग करेंगे क्रोम ब्राउज़र में, क्योंकि वहाँ पर हमने एंड स्क्रीन लगानी होती है, एंड कार्ड लगाना होता है और भी काफ़ी सारी चीज़ें करनी होती हैं। तो क्रोम ब्राउज़र में इसकी सेटिंग किया करें। तो फ्रेंड आपने सर्च बार में लिखना है वाई टी स्टूडियो। जैसे आप वाई टी स्टूडियो लिखेंगे तो आपके सामने ये वाला लिंक आएगा, आपने इसके ऊपर क्लिक कर देना है। जैसे आप इसके ऊपर क्लिक करते हैं तो आपका जो YouTube चैनल है Y T studio Chrome browser के अंदर ओपन होगा। आप यहाँ पर देख सकते हैं जो मेरा YouTube चैनल है वो क्रोम ब्राउज़र के अंदर ओपन हुआ है। अब ये मेरे चैनल का डैशबोर्ड है। अब आपने क्या करना है, आपने इस ऑप्शन के ऊपर क्लिक करना है जहाँ पर आपको वीडियो बनी हुई नज़र आती है। इसके ऊपर फ्रेंड आप जैसे क्लिक करते हैं आपकी तमाम तर वीडियोस आपके सामने आ जाएंगे जितनी भी आपने YouTube के ऊपर upload की हैं, ठीक है। तो अभी जो हमारी वीडियो है वो अनलिस्टेड पड़ी हुई है, इसके ऊपर मैंने क्लिक किया है। क्लिक करने के बाद अब आप देख सकते हो ये एडिट मोड में आ चुकी है। मेरी वीडियो का एनालिटिक्स, यहाँ पे उसका टाइटल, description, thumbnail सब कुछ आपको दिखाई जाती है। अगर आप यहाँ पे वीडियो को upload करें तो यहाँ से भी कर सकते हैं। अब वो ऐसे होती है, क्रिएट के ऊपर आपने क्लिक करना होता है और uploadvideo बाकी का जैसा सेटअप होता है। तो यहाँ पे जी वीडियो का टाइटल आ चुका है, description हमने लिख ली, थंबनेल लगा लिया, प्लेलिस्ट ऐड कर दी। अब आपने क्लिक करना है शो मोर के ऊपर।
जैसे आप क्लिक करते हैं तो यहाँ पर आपको ऑप्शन मिलता है पेड प्रमोशन। अगर आप किसी की पेड प्रमोशन करते हैं तो ये चेक आपने लगाना होता है, तो ये पेड प्रमोशन नहीं थी वीडियो। ऑटोमेटिक चैप्टर ये वाला आपने लगा देना होता है। यहाँ पर आपने प्लेस का टिक भी इसको दे देना है। अब यहाँ पर आता है जी टैग। मैंने आपको पहले बोला है कि टैग, टाइटल, description ये सब चीज़ें लिख के रखा करें। तो मैंने अपने टैग कॉपी किए हुए हैं, तो मैं इस डब्बे के ऊपर क्लिक करके अपने टैग इसके अंदर जो है वो पेस्ट करता हूँ। तो आप देख सकते हो मेरे जितने भी टैग थे इस वीडियो से रिलेटेड वो मैंने यहाँ पर दे दिए हैं। जो आपकी वीडियो से रिलेटेड हो आपने वो ही देने हैं। वीडियो लैंग्वेज जी मेरी उर्दू है। इसके अलावा जी कैप्शन सर्टिफिकेट ये मैं नहीं लगा रहा इसको। टाइटल एंड description लैंग्वेज के अंदर मैंने जितनी भी टाइटल के अंदर लैंग्वेज लिखी है वो इंग्लिश के अंदर थी तो मैंने यहाँ पे दे दी है। अच्छा जी, रिकॉर्डिंग डेट ये दें ना दें कोई मसला नहीं होता। वीडियो लोकेशन दें तो बेहतर है, लेकिन ना भी दें तो कोई मसला नहीं है। और लाइसेंस, लाइसेंस अगर आपकी वीडियो जो है वो स्टैंडर्ड यूट्यूब लाइसेंस है तो ये देना है। और अगर आप चाहते हैं कि आपकी वीडियो हर कोई यूज़ करे तो फिर आपने नीचे वाले को क्लिक करना है जहाँ पे लिखा हुआ है क्रिएटिव कॉमन एट्रीब्यूशन, इसके ऊपर आपने क्लिक करना है। तो नहीं भी मेरी वीडियो कोई भी बंदा जो है वो यूज़ ना करे। अलाउ एम्बेडिंग ये चेक आपने हटा देना है, मेरा पहले लगा हुआ है। नीचे वाला चेक आपने लगा रहने देना है। इसके अलावा जी आपको नीचे मिल जाती है कैटेगरी, वो आपने एजुकेशन सेलेक्ट करनी है। और नीचे वाले जितने भी खाने हैं इनको आपने छोड़ देना अगर आपकी एजुकेशन कैटेगरी है, वरना जो भी आपकी कैटेगरी हो वो आपने रखनी होती है। अच्छा जी, नीचे है कमेंट्स एंड रेटिंग, तो allow all comments by new channel है, हर कोई कमेंट करे। तो आपको भी ये मशवरा दूंगा कि अगर न्यू चैनल है तो हर किसी को कमेंट करने दें, क्योंकि भाई खुशी होती है कोई आ तो रहा है ना वीडियो पे, वैसे तो व्यूज़ ही नहीं आते। तो अब इस वीडियो को यहाँ पर मैं करता हूँ सेव। इसका बाकी का जो काम है वो फिर कर लेते हैं। अब फ्रेंड यहाँ पर देखें कुछ यहाँ पर आपको सेटिंग मिल जाती है, हमारी वीडियो भी अनलिस्टेड है। अच्छा जी, और रिस्ट्रिक्शन यानी कि हमारी वीडियो के ऊपर कोई कॉपीराइट का क्लेम नहीं आया, कोई वायलेशन हमारे वीडियो ने नहीं की। अब अगर यहाँ पर आप सब टाइटल लिखना चाहें तो लिख सकते हैं, दरअसल ये एक अलग टॉपिक है सब टाइटल का। अब यहाँ पर अगर आप एंड स्क्रीन लगाना चाहें तो वो भी लगा सकते हैं। अब एंड स्क्रीन कैसे लगाई जाती है मेरे चैनल पे इसकी वीडियो मौजूद है, फिर भी बता देता हूँ। ये एंड स्क्रीन है, यानी कि जब मेरी वीडियो ख़त्म होगी तो आपको स्क्रीन के ऊपर चंद वीडियो लगी हुई नज़र आएंगी। तो मैं इस डब्बे के ऊपर क्लिक करता हूँ। अगर आप तफसील से देखना चाहते हैं एंड स्क्रीन कैसे लगाई जाती है, वीडियो चैनल पे मौजूद है, उसको देख लें। तो मैं कोई सी एक वीडियो इसके ऊपर जो है वो सिलेक्ट करता हूँ। तो ये वाली मैंने वीडियो सेलेक्ट कर दी और इसको मैं यहाँ पर करता हूँ सेव। तो फ्रेंड अब मेरी वीडियो की कंप्लीट सेटिंग हो चुकी है। I card भी एक इसके अंदर दे देते हैं। मैंने आपको पहले बताया अगर आप ये चीज़ें देखना चाहते हैं, लगाना चाहते हैं, चैनल पे वीडियो मौजूद है, उसको देखकर आप ये चीज़ें तफसील से सीख सकते हैं एंड स्क्रीन और I card के हवाले से। तो I card जी मैंने यहाँ पे जाके लगाया है, यहाँ पे इसको मैं करता हूँ जी सेव। तो फ्रेंड अब ये मेरी वीडियो रेडी हो चुकी है। अब आप इसको यहाँ से पब्लिक करना चाहें तो कर सकते हैं, यूट्यूब के एप्लीकेशन से करना चाहें तो कर सकते हैं, जहाँ से भी करना चाहें कर सकते हैं। तो चलें जी मैं इसको यहीं से जो है वो पब्लिक कर देता हूँ।
पब्लिक डन। और अब आपने ऊपर सेव का बटन जो नज़र आ रहा है इसके ऊपर आपने क्लिक करना है। तो ये आपकी वीडियो जो है वो सेव हो चुकी है और लोगों के पास नोटिफिकेशन चला गया होगा। तो मैं चलता हूँ YouTube के एप्लीकेशन के अंदर और यहाँ पर आपको ये देखें जी, ये सात सेकंड अगो मैंने ये वीडियो अपलोड की है, पब्लिक की है, यहाँ पे आ भी चुकी है। तो थोड़ी देर बाद व्यूज़ आना शुरू हो जाएंगे। तो इस तरीके से आप अपनी वीडियो अपलोड किया करो।
जी तो फ्रेंड्स, उम्मीद करता हूँ आपको समझ आ चुकी होगी किस तरीके से वीडियो अपलोड की जाती है। अगर आप इस तरीके से वीडियो को अपलोड करते हो तो अपलोड करने के बाद आप देखेंगे कि आपकी वीडियोस के ऊपर व्यूज़ भी आएंगे, सब्सक्राइबर भी आएंगे, सब कुछ आ रहा होगा। लेकिन अगर आपकी वीडियो की कंटेंट के अंदर दम नहीं है, अगर आप ऐसे ही बैठ जाएंगे या कुछ आपकी क्वालिटी ठीक नहीं है या जो आप बोल रहे हो वो ठीक नहीं बोल रहे, क्योंकि कई बार ऐसा होता है कि बेतुकी वीडियोज़ को लोग लंबा कर देते हैं तो उनके ऊपर व्यूज़ नहीं आते। तो पूरे लफ्ज़ों की बात करें, अगर एक वीडियो एक मिनट के अंदर कंप्लीट हो सकती है तो उसको एक मिनट के अंदर करें, जो दो मिनट में होती है उसको दो मिनट में करें, बेतुका वीडियो को लंबा ना करें। लोग सब सब समझते हैं, आप उनको चूना लगा रहे हैं, क्या बात कर रहे हैं, उनसे लोग सब समझते हैं। तो बेहतर है कि यहाँ पर थोड़े लफ्ज़ों में ज़्यादा बात को समझाना ही सबसे बेस्ट है। तो फ्रेंड, उम्मीद करता हूँ ये वीडियो आपको काफ़ी पसंद आई होगी। वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक कर दें, चैनल को सब्सक्राइब कर लें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक अल्लाह हाफिज़।